हेलो फ्रेंड्स, मेरे चैनल पे आपका स्वागत है। आज हम लोग बात करने वाले हैं gs paper 4 यानी एथिक्स की। एथिक्स का जो पेपर है ये आपका upsc में ढाई सौ मार्क्स का और यूपीपीसीएस में दो सौ मार्क्स का आता है। इस पेपर के बारे में एक अच्छी बात यह है कि ये आपको थोड़ा सा कम इनपुट आपको देना है और यह काफ़ी आपको हाई रिवॉर्ड दे सकता है। लेकिन स्टूडेंट्स जो होते हैं वो ज़्यादातर इस पेपर को नेगलेक्ट करते हैं। इसका कारण ये है कि ये प्रीलिम्स में नहीं पूछा जाता है, क्योंकि अगर ये प्रीलिम्स, क्योंकि बाकी सारे सब्जेक्ट्स प्रीलिम्स में पूछे जाते हैं किसी ना किसी रूप में, जैसे कि हिस्ट्री है, ज्योग्राफी है, पॉलिटी है, ये सारी चीज़ें आपकी प्रीलिम्स में भी आती हैं, तो लोगों का इनसे एक्सपोजर रहता है। भले ही वो मेंस के लिए अगर ना भी पढ़े हों तो इनका इन सब्जेक्ट से एक्सपोजर रहता है। लेकिन जो एथिक्स है उसका ज़्यादातर स्टूडेंट्स एक्सपोजर नहीं रखते हैं, क्योंकि वो प्रीलिम्स में काम नहीं आती हैं। और जब ये पेपर आपका आ जाता है, आपका मान लीजिए कि आपने नहीं पढ़ा है मेंस के हिसाब से और आपका प्रीलिम्स क्लियर हो गया है, उसके बाद जब आप देखते हैं इस पेपर को तो आप दो तरह की सोच रखते हैं। या तो आप ये सोचते हैं कि इस पेपर को करना बहुत ही आसान है, मैं ऐसे ही कर लूँगा या कर लूँगी बिना कुछ पढ़े वढ़े। या एक दूसरी तरह की सोच भी स्टूडेंट्स रखते हैं कि इसमें तो काफ़ी सारे फिलॉसफी पूछी जा रही है और पता नहीं क्या क्या टर्म्स पूछे जा रहे हैं, तो वो पूरी एक बुक लेके बहुत ही ज़्यादा चीज़ें पढ़ने लगते हैं, काफ़ी ज़्यादा चीज़ें पढ़ने लगते हैं। तो ये दोनों ही अप्रोचेस जो हैं वो नहीं सही हैं और क्या अप्रोच होनी चाहिए इस पेपर को लेके वो मैं आपको आगे बताऊंगी। लेकिन इसके पहले मैं इस बात, इस बारे में बात करना चाहूँगी कि क्यों हमें आवश्यकता हुई इस पेपर की, या upsc ने आपको ये पेपर क्यों पढ़ने को दिया है। तो दोस्तों, आपने देखा होगा कि दो हज़ार तेरह के बाद से upsc ने अपना पैटर्न काफ़ी ज़्यादा चेंज किया है, मेंस का पैटर्न काफ़ी चेंज किया है। वहाँ पे हमें देखने को मिला है कि चीज़ें जो हैं वो रटने की बजाय जो आपका जो क्वेश्चन पूछने का फॉर्मेट है वो एक ज्ञान जो आपको किताबों में मिलता है उसकी बजाय एनालिटिकल होता चला गया है। इसका कारण ये है कि हमारा जो देश है वो भी एक विकासशील देश है और आगे बढ़ रहा है और इसमें कई सारे चैलेंजेस हैं जो हमारी ब्यूरोक्रेसी को देखने को मिलते हैं। यानी कि ज़मीनी लेवल पे जो हमारे प्रशासनिक अधिकारी हैं उनको तमाम तरह के तुरंत निर्णय लेने होते हैं, तम, उन इसलिए ज़रूरी है कि उनके अंदर एक एनालिटिकल स्किल हो और तुरंत डिसीजन लेने की क्षमता हो। इन सबको चेक करने के लिए उन्होंने अपने पेपर को रटने की बजाय एक एनालिटिकल फॉर्म में बना, एनालिटिकल टाइप का बनाया हुआ है और साथ में आपको वो आपका टाइम मैनेजमेंट और क्विक डिसीजन मेकिंग स्किल्स भी किसी न किसी तरह इन मेंस के पेपर में चेक करते हैं, यानी वो आपके नॉलेज से ज़्यादा इन सब चीज़ों पे भी ध्यान देते हैं। लेकिन जब बात आती है कि एथिक्स का पेपर क्यों, तो एथिक्स का पेपर जो है वो आपका ये इसलिए है क्योंकि अभी हम हम सब जानते हैं, ये सब कोई कहने की बात मतलब ये भले ही ये कहीं लिखने में ना आता हो, लेकिन जानते हैं कि किस तरह से क्या छवि है हमारे जो अधिकारीगण हैं उनकी या नेतागण हैं उनकी। तो उस छवि को जो यूपी मतलब हम सब तो प्रिपरेशन कर रहे हैं तो उसे एक अच्छे रूप में देखते हैं, लेकिन अधिकतर लोगों का ये मानना है कि ये कोई अधिकारी बनने की कोशिश कर रहा है तो बड़ा ही लालची इंसान होगा या उसको बड़े ही पैसे कमाने होंगे। इस तरह की जो सोच है, ये मानसिकता भी हमारे समाज में व्याप्त है और कहीं ना कहीं इसका कुछ कारण भी है, क्योंकि इतने सारे स्कैम्स में उसमें कुछ बड़े-बड़े अधिकारियों के नाम हुए। ज़रूर नहीं, ऐसा नहीं है कि सारे अधिकारी ही भ्रष्ट होते हैं, लेकिन कुछ एक ऐसे मामले सामने आए हैं। तो निश्चित तौर पे upsc ने इस ये देखना चाहा है कि, कि जो हमारा स्टूडेंट्स आ रहा है उसे सिर्फ दुनियावी नॉलेज ही ना हो, उसे सिर्फ ये ना पता हो कि हिस्ट्री, ज्योग्राफी और पॉलिटी क्या-क्या होता है, उसे ये भी पता हो, उसके वो एक एथिकल इंसान होना चाहिए, वो एक वो कुछ वैल्यू पे चलने वाला इंसान होना चाहिए। तो इन चीज़ों को चेक करने के लिए उसने आ, उनका जो कैंडिडेट है उसका एथिकल क्वेश्चन चेक करने के लिए ही इस पेपर को लाया है। और इसमें सिर्फ वैल्यूज़ की बात नहीं है, इसमें जब आप आगे पढ़ेंगे तो आप देखेंगे कि इमोशनल इंटेलिजेंस की भी बात है, क्योंकि हम देखते हैं कि कितने ज़्यादा चैलेंजेस आजकल प्रशासनिक अधिकारियों को ज़मीनी स्तर पर झेलने पड़ते हैं। तो वो अपना वो, एक तरह से जो उसका इमोशनल इंटेलिजेंस है, इन सब चीज़ों के बारे में भी उसकी जाँच इस पेपर के माध्यम से होती है। कुछ लोग कहेंगे कि आ, कि पेपर में तो कोई कुछ भी लिख आता है और आ, क्या कहते हैं कि आ, आप उसके बाद और उसके बाद कुछ और भी हो सकता है, लेकिन ये एक पूरा सत्य नहीं है, क्योंकि जब आप किसी चीज़ को पढ़ते हैं, किसी चीज़ को जानते हैं, तो उसके बारे में अवेयर होते हैं और फिर आप उसको अपने आचरण में भी ढालते हैं। ये बात सत्य है कि हाँ, कुछ लोग ऐसा कर सकते हैं कि वो पेपर में कुछ और लिख के आएँ और वहाँ पे जाके कुछ और हो सकते हैं। जैसा एक मामला भी सामने आया था, एक आईपीएस जी जो थे वो अपना मेंस लिख रहे थे ब्लूटूथ डिवाइस को लगा के, और उसके बाद वो पकड़े भी गए थे। और उसी साल फिर उसके बाद से upsc ने जो मेंस के नंबर हैं वो उसके ethics के पेपर में कम करने शुरू कर दिए थे। लेकिन वो एक अलग बात है, बट ऐसा सामान्यतः नहीं होता, क्योंकि जो यंग पॉपुलेशन है जब वो इन चीज़ों के बारे में पढ़ेगी, अवेयर होगी, तो कहीं ना कहीं उसके अंदर इन मूल्यों का विकास होगा। तो ये एक पॉजिटिव अप्रोच है जिसको हमें सराहना चाहिए, बजाय कि हमें इसकी निंदा करनी चाहिए। और साथ में साथ और आगे चल के हम और भी ज़्यादा एथिकल क्वेश्चन को चेक कर पाएँ, इसीलिए हमें upsc को और भी शायद और भी प्रयास करने चाहिए। तो दोस्तों, अगर हम सिलेबस की बात करें तो जो आपका सिलेबस है इसका ये दो पार्ट्स में डिवाइड है। पहला जो पार्ट है वो पूरा आपका ये थ्योरी कंटेंट है जो आपका ऊपर दिख रहा है और इसके बाद एक नीचे इसमें केस स्टडी आती है। अगर आप upsc दे रहे हो तो upsc में जो ज़्यादा क्वेश्चंस आते हैं वो आपके दोनों के लगभग लगभग बराबर आते हैं केस स्टडी और थ्योरी के। यूपीपीसीएस में जो आपका केस स्टडी है वो थोड़े से कम होते हैं और जो आपके परिभाषा वाले टर्म्स हैं वो ज़्यादा आते हैं। लेकिन ऐसा नहीं है कि आप मतलब केस स्टडी भी ऐसी नहीं होती है कि जो अपने आप में इंडिपेंडेंट हो। अगर आप केस स्टडी को ध्यान से पढ़ोगे तो आप देखोगे कि वो जो केस स्टडीज़ हैं वो भी कहीं ना कहीं उन्हीं जो आपने अभी ऊपर टॉपिक्स पढ़े हैं उसमें से ही आ रही हैं। तो आपका इन ऊपर के टॉपिक्स को अच्छे से पढ़ना काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है। लेकिन दूसरी बात ये होती है कि हम कितना पढ़ें और क्या पढ़ें। तो भाई इसमें और किस तरह से इसको अप्रोच करें। तो वही जो मैं पहले बोल रही थी कि दो अप्रोचेज स्टूडेंट अपनाते हैं। पहली बात तो ये, या तो वो ये सोचते हैं कि उसे बिल्कुल भी नहीं पढ़ेंगे और जाके मतलब ethics का paper ऐसे ही है, बाकी पूरा टाइम अपना बाकी के सब्जेक्ट्स पढ़ते रहते हैं, तो वो अप्रोच भी नहीं सही है। दूसरी अप्रोच ये है कि आप पता नहीं क्या क्या फ़िलोसोफर और क्या क्या चीज़ें पढ़ लेते हो, तो वो चीज़ें भी बिल्कुल भी नहीं सही है, क्योंकि आपको अपना paper एक नॉर्मल और सामान्य रखना है, ना कि उसमें बहुत ही ऐसा चीज़ दिखाना है कि आप बहुत हाई फाई टाइप का चीज़ नहीं करना है, ऐसा चीज़ भी नहीं है, ठीक है। अब तीसरा जो अप्रोच है कि आपको इन का क्या करना है, करना ये है कि आपको जो इसके टर्मिनोलॉजीज हैं सारी की सारी, इन टर्मिनोलॉजीज़ के बारे में आपको पता होना चाहिए, उनकी बेसिक नॉलेज होनी चाहिए कि इनका मतलब क्या है। अगर आप इस पे देखो, जो हिंदी में मेरा जो ये पूरा कंटेंट होगा वो मेरी कोशिश होगी कि ये हिंदी मीडियम स्टूडेंट्स के लिए ही ज़्यादा हेल्पफुल हो। हालांकि मैं ऐसे लैंग्वेज यूज़ करूँगी जो अंग्रेज़ी के छात्रों को भी मदद देगी, लेकिन मतलब समझ में आएगी, ऐसा कोई क्लिष्ट भाषा नहीं होगी। बट हिंदी मीडियम के साथ समस्या यही है कि उनको चीज़ें मिल नहीं पाती हैं, मतलब कंटेंट जो है वो सही अवेलेबल नहीं होता है। तो मेरी कोशिश ये होगी कि मैं एक ऐसा कंटेंट यहाँ पे दूँ जो स्टूडेंट्स अपने मेंस में डायरेक्ट यूज़ कर पाएँ। और दूसरी बात यह कि अगर आपने प्रीलिम्स क्वालिफाई हो रहे हैं तो उसके बाद आपको सबसे पहले ethics पढ़ना चाहिए। ethics और ऑप्शनल, ऑप्शनल और ethics दोनों आपको अपने अच्छे से कवर कर लेने चाहिए यहीं पे, आ, मतलब जो जहाँ तक रिजल्ट का टाइम है, क्योंकि फिर उसके बाद आपको अपना जीएस के पे ही ज़्यादा ध्यान देना चाहिए बाकी के तीन पेपर्स पे। और ethics का ये बात है कि आपको एक बार बेसिक नॉलेज हो गई कि क्या चीज़ क्या लिखी है, उसके बाद ये जो paper है ये आपका टाइम मैनेजमेंट वाला बहुत ज़्यादा हो जाता है, क्योंकि इसमें आपको राइटिंग प्रैक्टिस बहुत ज़्यादा होनी चाहिए। और अधिकतर लोगों का जो ethics का paper है वो छूटने की समस्या इसीलिए आती है क्योंकि इसमें सोचना, केस स्टडी होती है और सोचना भी होता है। तो इस ethics का paper हमेशा लेंदी आता है, तो इसीलिए आपको मतलब पहले तो आप बेसिक जो कंटेंट है, बेसिक जो इन सब्जेक्ट, इन चीज़ों की डेफिनेशंस हैं, इनको आप अच्छे से समझ लो, इनको, इनके नोट्स बना लो, इनको याद कर लो।
और बहुत ज़्यादा नहीं, थोड़े थोड़े, ठीक है, उतने जितने मतलब जितना आपका ज़रूरत है, क्योंकि जो पेपर होता है उसमें आपको बहुत ज़्यादा रामायण नहीं लिखनी होती है, उसमें आपको सिर्फ डेढ़ सौ, डेढ़ सौ या फिर ढाई, मैक्सिमम ढाई सौ वर्ड्स का ही एक आंसर लिखना होता है। तो उतने के लिए जितना इनफ हो उतने के आप नोट्स बना लो और उसके साथ में एग्जाम्पल्स भी अपने लिख लो। और फिर उसके बाद उसकी काफ़ी ज़्यादा आपको राइटिंग प्रैक्टिस करनी है, क्योंकि राइटिंग प्रैक्टिस ही जो होगी वो आपका मेन होगा ethics के paper में। तो दोस्तों मुझे लगता है कि मैंने कुछ बातें आपको यहाँ पे ethics के paper से संबंधित शेयर की हैं और मैं आगे के वीडियोस में इस तरह की और भी आपके लिए कंटेंट लेके आऊँगी। अगर आपको मेरा कंटेंट पसंद आया है तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिएगा एंड शेयर एंड सब्सक्राइब करिएगा। Thank you.